हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय माता दी। तो आज मैं लेकर आई हूँ नवरात्रि स्पेशल ब्लॉग। तो मेरी जो ब्लॉग है वो लाने में मुझे थोड़ा सा लेट हो गया है क्योंकि नवरात्रि और मेरे बेटे का बर्थडे है ना, तो दोनों एक साथ में ही था। मतलब चौबीस को नवरात्रि और पच्चीस को मेरे बेटे का बर्थडे है ना। और इस बीच हमारा भाई भी, दो भाई भी आ गया था हमारे यहाँ, तो फिर इसी सब चक्कर में मैं लगी रह गई है ना, तो थोड़ा लेट हो गई हूँ ब्लॉग में। और ये पहली बार नहीं है कि मैं ब्लॉग में लेट हो जाती हूँ, बार बार मैं ब्लॉग में लेट ही हो जाती हूँ, है ना। तो ये हो जाता है जैसे कोई भी फेस्टिवल वगैरह हो, ब्लॉगिंग तो बना लेती हूँ मैं, रिकॉर्ड कर लेती हूँ, लेकिन उसे एडिट करने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है क्योंकि जब मैं फुर्सत में होती हूँ ना तभी ब्लॉग में बनाती हूँ, मतलब एडिट करती हूँ, तो थोड़ा सा टाइम मुझे लग जाता है। तो सॉरी, मेरी जो ब्लॉग है मतलब कोई भी फेस्टिवल वाला वो थोड़ी लेट आती है भाई, लेट आती है लेकिन मैं लाती ज़रूर हूँ, है ना। <laughs> तो यहाँ पे देखो आ, आज मैं ब्लॉग स्टार्ट करती हूँ माही से। तो माही को ना मैं और इनकी मैम दोनों मिल के ना इसे दुर्गा माता का मतलब जो उनकी कन्या रूप होता है उसका मैंने थोड़ा सा वो किया था और इसे दुर्गा माता बनाई थी हम दोनों ने मिल के, है ना। बहुत ही अच्छे से मेक ओवर हुआ था माही का और ये सचमुच की देवी माँ लग रही थी, <laughs> है ना। तो देखने में आ, मतलब इसे देखकर कोई भी ये बोल रहा था कि ये तो बिल्कुल माता रानी की तरह लग रही है, है ना। और <laughs> बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया था और दोनों मिलके इसे रेडी किए थे, है ना, मैं और दीक्षा। तो जो लोग हमारे फ्रेंड है उन्हें पता होगा दीक्षा कौन है, है ना। और अभी फेस्टिवल के टाइम में ना गला भी मेरा बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गया है, तो थोड़ा ये हो जाता है, तबीयत भी ख़राब हो जाता है, तो पता नहीं क्या हो जाता है फेस्टिवल वगैरह में। तो मैं ब्लॉग में काफ़ी ज़्यादा लेट कर जाती हूँ, है ना, क्योंकि तबीयत ख़राब हो जाती है या फिर ये हो जाता है वो हो जाता है, तो फिर ब्लॉग लेट ही हो जाता है हमारा लगभग। तो यहाँ पे देखो माही की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी आप हमें कमेंट में ज़रूर से बताना। और मैं और दीक्षा दोनों मिलके इसका मेकओवर किए थे, तो आप लोग बताना कि माही का जो मेकअप है माता रानी का वो कैसा है। और अगर आप लोगों को पसंद आए ना तो हमें कमेंट में ज़रूर से बता देना कि आपने बहुत ही अच्छा से माता रानी को रेडी किया है, ठीक है ना, तो ज़रूर से बताना। और मैं इस साल तो कन्या पूजन नहीं की थी, लेकिन हाँ मैं सोच रही हूँ अगले साल से ना मैं भी कन्या पूजन करूँगी और माही को इसी तरह से सजा के ना और इसे कन्या पूजन कर मतलब करूँगी। तो यहाँ पे देखो ये हैं माही की मैम जिन्होंने माही को आ, मतलब ये लुक दिया था। तो दोनों मिलके किए थे ना, जैसे पैर का और हाथ का जो मतलब वो होता है, दोनों मिलके जब किए थे ना इसे अच्छे से मेकअप किए थे, मतलब बहुत ही जल्दी हो गया था, है ना। तो जो दीक्षा है वो फेस वाले मेकअप कर दी थी और मैं हाथ पैर वाले कर दी थी। तो ऐसे होता है जैसे मिल मिल के करता है ना तो बहुत ही ज़्यादा मतलब आसान हो जाता है कोई भी काम, है ना। तो यहाँ पे इनकी मैम देखो इनकी आरती गा रही थी, क्योंकि इनकी मैम को ना पूजा पाठ में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। मज़ा तो हर किसी को आता है, लेकिन ये श्रद्धा भाव से उनकी सेवा करती रहती हैं। तो यहाँ पे मैं उनकी रील बना रही थी, है ना। और सॉरी हमारा आवाज़ कुछ इस तरह से जा रहा है क्योंकि ना अभी हमारा गला बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुका है और यही वजह है कि मैं ऑडियो नहीं रिकॉर्ड कर पा रही थी। तो कितना प्रॉब्लम बताओ, है ना? तो छोड़ो, ब्लॉग अगर आपको अच्छी लगी तो आप हमें कमेंट में ज़रूर से बताना। वैसे भी व्यूज़ वगैरह आता नहीं है तो वीडियो और ब्लॉग बनाने का मतलब बिल्कुल भी मन ही नहीं करता है ना। जब व्यूज़ आता है तो मज़ा आता है ब्लॉगिंग करने में, लेकिन जब व्यूज़ ही ना आए तो फिर करने से कोई फ़ायदा नहीं है ना। तो आप लोग हमारी वीडियो को फुल ज़रूर से देखना है ना। और अच्छी लगे तो एक प्यारा प्यारा से कमेंट भी ज़रूर से छोड़ना हमारे कमेंट बॉक्स में। और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना बिल्कुल भी मत भूलना। तो यहाँ पे देखो माही की थोड़ी सी मैं सोची ना वीडियो डाल देती हूँ क्योंकि हम लोगों ने रिकॉर्ड किया था। और इसका इंस्टाग्राम पे बहुत सारा वीडियो अपलोड है, यूट्यूब पे भी एक दो किया है और बाकी एक दो ऐप और भी हैं, वहाँ पे भी मैं अपलोड की थी जिसमें कि अच्छा खासा व्यूज भी आया था। लेकिन यूट्यूब पे क्या हो जा रहा है ना पता नहीं क्यों, आ, मतलब वो व्यूज ही नहीं आता है ना, जैसे कि हमारा मन ही नहीं करता ब्लॉग डालने का। लेकिन कोई नहीं, दुर्गा पूजा है और दशहरे का ब्लॉग तो मैं डालती ही डालती। और अभी हमारी बहुत सारी ब्लॉग आने वाली है। और दशहरे के दिन ना हम लोग वहाँ कहते हैं मतलब रावण वध देखने के लिए, तो वहाँ का भी अभी ब्लॉग आना बाकी है, वो भी बहुत लंबा चौड़ा ब्लॉग है, तो उसे लाने में थोड़ा टाइम लगेगा। और कार्तिक का बर्थडे वाला भी ब्लॉग लाना बाकी है, लेकिन उससे पहले ये सारी ब्लॉग डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि अभी नवरात्रि ख़त्म हो चुकी है ना, तो इस ब्लॉग को डालना ही सही था। तो मैं सोची सबसे पहले इस ब्लॉग को लाती हूँ और बीच में हमारी तबीयत खराब बहुत सारी रीजन्स थी, वो मैं यहाँ पे नहीं बता सकती हूँ, है ना। और पता है जब मैं माही को बोली ना कि दीदी के साथ फ़ोटो खिंचवा लो तो ये आ ही नहीं रहा था, बड़ा मुश्किल से आ पाया था और हम लोगों के साथ वीडियो बनवा पाया, मतलब <laughs> इसे पसंद नहीं है वीडियो बनाना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कार्तिक कैसे देख रहा है मैम को, और मैम ना रील बना रही थी, है ना, तो कार्तिक बड़ा गौर से देख रहे। और उसके बाद मेरी बारी थी तो मैं कार्तिक और माही तीनों मिलके रील्स बनाई थी, बहुत ही अच्छा रील्स बना था। आप लोग हमारे इंस्टाग्राम आईडी पे विजिट कर सकते हो, वहाँ देख सकते हो, बहुत सारी वीडियो डाली हुई है और बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा देखने में, है ना। मतलब इतना मनमोहक लुक <laughs> बहुत अच्छी लग रही थी माही मुझे तो, इसमें ना रियल वाली माता रानी दिख रही थी। तो यहाँ पे देखो कार्तिक हमारे साथ झूम रहा था और मैं इसे सिखा रही थी ऐसे करो ऐसे करो, है ना, तो ये भी झूम रहा था, है ना। वैसे तो पहले ये आ ही नहीं रहा था यहाँ पे वीडियो बनाने के लिए, लेकिन बाद में ना ये भी झूमने लगा।
तो अभी मैं डालना स्टार्ट कर दी हूँ। तो आप लोग बताना माही कैसी लग रही थी और अभी मैं ब्लॉग को थोड़ा आगे लेके चलती हूँ, आप लोग देखना और बताना हमारी ब्लॉग कैसी लगी।
तो ये होता है ना कि गाने की धुन पे कोई भी झूमना स्टार्ट कर देता है, तो वैसे ही कार्तिक के साथ हुआ, कार्तिक भी झूमना स्टार्ट कर दिया। पता है मैं अभी ना आगे आपको दिखाऊँगी कार्तिक और माही अपनी मैम के घर नवरात्रि में गई थी, है ना? पूजा था ना उनके यहाँ कन्या पूजन वाला। अष्टमी पूजन उन्होंने किया था, सॉरी। अष्टमी पूजन माही के मैम के यहाँ दोनों ने किया और नवमी पूजा किसी और दो घर में किया था तो उसकी भी ब्लॉग में लेकर आऊँगी। लेकिन उससे पहले ना यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे माही का जो वो होता है मेकओवर सब उतर चुका था और माही को आ रही थी नींद, लेकिन उससे पहले इसे कुछ खाना था, है ना? तो क्योंकि ये वीडियो शूट करते करते ना इसे बड़ा तेज़ भूख आया था तो ये बोल रही थी, मम्मा कुछ बनाओ कुछ बनाओ। तो मैं बोली, चलो ब्रेड बटर दे देते हैं या फिर पॉपकॉर्न बना देते हैं ना। तो माही बोली, मैं भी खुद से बनाऊँगी। तो मैं बोली, चलो बना लो, खुद से बना लो, है ना। और ये <laughs> मतलब बिल्कुल अलग ही लुक लग रहा था इसका। और ये हो जाता है रील बनाने के बाद इसका जो भाव रहता है ना, जैसे वो क्या उसे बोलते हैं मतलब बड़ा भाव खाती है। तो रील तो बनवा ही लेती है, लेकिन उसके बाद की नौटंकी इसके देखने लायक होती है। तो अभी मैं ब्रेड और बटर इसे लगा के दे रही हूँ और उसके बाद दूध पिलाऊँगी, फिर इसे सुला दूँगी, है ना। तो अभी हम लोग बैठ के गप कर रहे थे और क्योंकि थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना अच्छा लग रहा था और ये हो जाता है, एक वीडियो बनाने में बड़ा ज़्यादा मेहनत लगता है और लोग देखते नहीं हैं, मेहनत बेकार हो जाता है। और बताओ, अगर ऐसे मेहनत बेकार होगा तो फिर कौन ब्लॉग डालना चाहेगा ना। तो यहाँ पे माही को देखो, बड़ा बदमाशी करती है ये। और ये जो वीडियो रिकॉर्ड किया है ना, वो अष्टमी पूजन का है, जहाँ मतलब लोग कन्या पूजन करते हैं ना, कितने लोग अष्टमी के दिन भी यहाँ पे किए थे कन्या पूजन। तो कार्तिक ना मेम के घर से ये भैरव बाबा बनकर गए थे और माही कन्या बन के गई थी, मतलब माता रानी बन के गई थी। तो दोनों ने कन्या पूजन करा के आ चुकी है यहाँ पे और मैम गिफ्ट दी थी दोनों को, आ, मतलब ये शॉर्पनर, इरेजर और पेंसिल ये सब था, स्केल वगैरह। तो वही लेके ये लोग इतरा रहा था, है ना। और बहुत सारा खाने वाने का भी चीज़ मिला था, तो ये लोग बहुत ज़्यादा खुश था। और अष्टमी के दिन भी ये लोग कन्या पूजन में गए थे और नवमी के दिन भी गए थे, है ना। मैं इन लोगों को खुश करने के लिए थोड़ी सी इन लोगों का रील्स बना दी थी, क्योंकि ना इन लोगों को डांस वांस करना पसंद है और रील्स बनाने में किट्टू को भी मज़ा आता है, माही को भी आता है। तो फिर थोड़ा सा मैं रील्स बनवा दी थी और यहाँ पे कार्तिक और माही दोनों ने रील्स बनाया था, बहुत ही अच्छा रील्स बनाया था, जो कि मैं इंस्टाग्राम पे डाल चुकी हूँ। उसके बाद कार्तिक ने दूध पिया, माही ने दूध पिया, उसके बाद सो गया। तो ये हमारा कुछ अष्टमी का दिन कुछ इसी तरह से बीता था और कन्या पूजन तो मैं की नहीं थी, अगले साल से मैं भी कन्या पूजन करूँगी। तो यहाँ पे ना मैं अपने दूसरे चैनल देसी किचन के लिए एक वीडियो शूट कर रही थी, है ना, जिसमें मैं साबूदाने का फलाहारी साबूदाना बना रही थी। आलू और साबूदाना का जो बनता नहीं है फलाहारी वाला, तो वो मैं बनाई थी। और पूरा नवरात्रि में मैं बस एक ही वीडियो डाल पाई, इतना मेरा बिजी शेड्यूल था कि मैं एक ही रेसिपी डाल सकी। और ये है नवमी के दिन का। नवमी के दिन कन्या पूजन में माही दो लोगों के घर गई थी, तो यहाँ पे दूसरे दिन भी इन लोगों को यही वाला गिफ्ट मिला था जो उनकी मैम ने दिया था। तो बहुत सारा गिफ्ट मिल गया था इन लोगों को, बच्चों को खाने का चीज़ भी और गिफ्ट वगैरह भी। तो कन्या पूजन में तो ऐसा ही होता है ना। मैं भी सोच रही हूँ अगले साल से ना मैं भी करूँगी और अपने घर माही को मैं कन्या पूजन करूँगी और किट्टू भी भैरव बाबा बन जाएगा और बाकी कन्याओं को भी मैं लाकर जमाऊँगी। तो मैं पक्का अगले साल से पूरा मन बना के रखी हूँ कि मैं अगले साल से ना कन्या पूजन ज़रूर से करूँगी। तो देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन हमारा पूरा मन है कि मैं कन्या पूजन ज़रूर से करूँगी। यहाँ पे दोनों आने के बाद बहुत ही ज़्यादा थक गए थे ना, क्योंकि ये लोग दस बजे गए थे कन्या पूजन के लिए और आए थे बारह बजे के करीब मतलब दो घंटे के बाद। तब तक इन्होंने ना कुछ खाया था, ना पिया था। जब ये उधर से लेके आए ना जूस वगैरह और जो भी वहाँ मिला था तो वही सब इन्होंने खाना पीना स्टार्ट किया। और वहाँ तो ना कार्तिक कुछ भी नहीं खाए। जो हमारी मकान मालकिन है, छत पे मतलब जो रहती हैं, उन्होंने इसका प्लेट भी भिजवा दिया था। मैं भी आपको प्लेट दिखाती हूँ कि इन्होंने कन्या पूजन में क्या क्या खाया था, क्योंकि आगे जाके नेक्स्ट ईयर मतलब मुझे भी काम आने वाला है कि कन्या पूजन में क्या क्या खिलाया जाता है ना, क्योंकि मुझे उतना ज़्यादा आइडिया है नहीं, है ना। तो मैं भी सोच रही हूँ अगले साल से मैं भी करूँगी। और यही सब था खाने में। तो यहाँ पे देखो कितना सारा खाना था मतलब काले चने का और काबुली चने का छोला दो तरह का, हलवा, खीर और एक पनीर और मटर की सब्ज़ी थी, पूड़ी थी और नारियल का टुकड़ा था, है ना। तो ये सब था कन्या पूजन। ये दोनों वहाँ खाए नहीं थे तो भाभी ने भिजवा दिया था, है ना, क्योंकि ये प्रसाद है, प्रसाद तो फेंका नहीं जाता ना। तो और जब कन्या पूजन के दिन हम लोग नाइट में यहाँ पे एक रेस्टोरेंट देखने गए थे मतलब दिल्ली पिज़्ज़ा पॉइंट। यहाँ से मैं अक्सर पिज़्ज़ा, चाउमीन, बर्गर ये सब लेके जाती हूँ, यहाँ का मुझे पसंद है। और हम लोग ना नवमी के दिन ही नाइट में माता रानी के दर्शन करने को चले गए थे, क्योंकि और दशमी के दिन मुझे लग रहा था कि भीड़ होगा और हमारा भाई भी दशमी के दिन आ जाएगा, तो इसलिए ना हम लोग नवमी के दिन ही माता रानी के दर्शन करने चले गए थे। लेकिन अब मुझे उतना जगह में बस एक जगह ही माता रानी का वो मूर्ति मिली, मतलब माता रानी दिखी, तो वहाँ ही मैं बस घूमी और कहीं नहीं घूमी, है ना, क्योंकि इस मतलब इस साल ना बहुत कम माता रानी का जो मूर्ति है वो स्थापित की गई है यहाँ पे जहाँ मैं रहती हूँ। तो अभी हम लोग ना माता रानी के दर्शन करने जाएंगे, लेकिन उससे पहले रास्ते में दिल्ली पिज़्ज़ा पॉइंट मिला, तो वहाँ पे क्या किया हम लोगों ने पिज़्ज़ा पैक करवाया, पास्ता, पिज़्ज़ा और चाउमीन, क्योंकि नाइट काफ़ी ज़्यादा हो गया था और हल्का फुल्का खाना खा लेते तो हो जाता, हम लोगों का काम चल जाता है ना। तो अभी हम लोग का पिज़्ज़ा और पास्ता वगैरह सब पैक हो रहा है, तब तक हम लोग वेट कर रहे हैं। और माही को देखो, माही को बहुत तेज़ भूख आई हुई थी, क्योंकि शाम में ये जागी और फिर डायरेक्ट हम लोग माता रानी के दर्शन करने ही आ गए मार्केट। तो इसे बहुत ही तेज़ भूख लग रही थी, लेकिन पैकिंग होने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और हम लोग यहाँ पे खाना नहीं खा रहे थे क्योंकि बहुत ज़्यादा नाइट हो जाता, तो घर ही लेके जा रहे थे हम लोग, है ना। तो माही को ये जो रेस्टोरेंट है बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा था और अभी इनके पापा भी आ गए हैं और कार्तिक भी, ये दोनों ना गाड़ी में बैठे थे, लेकिन हम लोगों का लेट हुआ ना तो ये लोग भी आ गए हैं गाड़ी से, ना।
तो <laughs> देखो यहाँ पे हम लोग बैठे हैं और माही यहाँ पे सब चेक कर रही थी, है ना। मतलब माही का पूरा मन था कि कार्तिक का बर्थडे इस बार इसी रेस्टोरेंट में मनाया जाए। तो आ, मैं सोच रही हूँ ना इसी रेस्टोरेंट में इस बार कार्तिक का बर्थडे सेलिब्रेट करूँगी। तो देखते हैं उसके बर्थडे में कहाँ सेलिब्रेशन होता है। मैं ब्लॉग ज़रूर से डालूँगी और जो हमारा नेक्स्ट ब्लॉग होगा वो बर्थडे सेलिब्रेशन ही होगा। उसके बाद जो दूसरे दिन है वो रावण वध की मैं बाद में ब्लॉग डालूँगी, है ना। लेकिन इस ब्लॉग के बाद हमारा जो कार्तिक मतलब बेटा का बर्थडे का जो ब्लॉग रहेगा मैं उसे लाऊँगी पहले, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लेट चल रही हूँ ना मैं, तो पहले अपने बेटे का बर्थडे वाला लेकर आऊँगी, उसके बाद ही कोई ब्लॉग लाऊँगी। तो यहाँ पे देखो माता रानी के दर्शन करने हम लोग चले आए थे और देखो कितनी मतलब बहुत अच्छी मतलब माता रानी दिख रही थी। और सच में यहाँ आने के मतलब पंडाल के अंदर आने के बाद तो घर जाने का मन ही नहीं कर रहा था। और माही और किट्टू को भी मज़ा आ रहा था। तो यहाँ पे देखो खेलने लगे थे ये दोनों, घर जाने का तो नाम ही नहीं ले रहे थे, लेकिन नाइट हो रहा था तो फिर हम लोग घर जल्दी से ही आ गए थे। और सच में जब माता रानी के दरबार कहीं भी आप जाओ ना तो आने का मन ही नहीं करता, पता नहीं क्या होता है, ऐसा लगेगा जैसे वहीं बैठे रहे हैं ना। और अगर घर भी पास होता ना तो मैं पक्का माता रानी के पास आके बैठी रहती, मतलब इतना मनमोहक मूर्ति। और यहाँ का जो वो होता है सुकून मिलता है ना, किसी भी मंदिर या फिर कहीं भी पंडाले में जाओ जहाँ माता रानी की मूर्ति स्थापित की गई हो, बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो यहाँ पे मैं आ गई थी माता रानी के दर्शन करने के लिए। और यहाँ पे जो दो आपको दिख रही हैं ये माता रानी के कपड़े चेंज करने की तैयारी में थे, क्योंकि नाइट के समय मतलब नाइट होने ही जा रहा था। और बहुत ही अच्छा सा लहंगा था जो कि माता रानी को अभी वेयर कराया जाएगा। तो मैं तो नहीं थी क्योंकि बच्चे परेशान करने लगे थे तो मैं चली गई थी। यहाँ पे देखो बहुत अच्छी मूर्ति है, बहुत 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 ज़्यादा। और यही लहंगा है जो माता रानी को पहनाया जाएगा। तो माता रानी सच में मतलब <laughs> कितनी अच्छी होती है ना, मतलब मूर्ति में देखने में ऐसा लगता है अरे माता रानी कितनी सुंदर कितनी अच्छी होंगी ना, अमेजिंग भी नहीं कर सकते। और यहाँ पे ना हमारा एक पार्सल आ गया है जो कि मैंने ऑनलाइन एक सूट ऑर्डर किया था, बहुत ही अच्छा सूट लग रहा था और इसका जो रिव्यू है बहुत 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 ज़्यादा अच्छा आ रहा था। तो मैं सोची एक अपने लिए भी मंगवाती हूँ। और इसमें है ना जो स्टोन वाला वर्क होता है, वो जो मोती टाइप का नहीं होता है ग्लास वाला, उसका वर्क किया हुआ था, बहुत ही अच्छा लग रहा था देखने में और बड़ा मस्त रिव्यू आ रहा था। लेकिन हाँ इसकी कलर जो है वो रेड कलर था। तो ये देखो हैवी वर्क किया हुआ है इसमें, पूरा सूट में हैवी वर्क है और बहुत ही अच्छा रिजनेबल प्राइस में बहुत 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 ज़्यादा अच्छा सूट आया है। ये देखो इसमें सितारा वगैरह कुछ भी नहीं है, मतलब बहुत ही अच्छा और वर्क किया हुआ सूट है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ इस सूट को, है ना, देखो कितना ज़्यादा वर्क किया हुआ है, ये देखो।
है। ये देखो, बहुत ही अच्छा वर्क किया हुआ मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था। और जब मैं इसकी रिव्यू देखी थी ना, तभी मैं सोच रही थी कि मैं इस सूट को ज़रूर से मंगाऊँगी, क्योंकि मुझे जो धागे वाली वर्क होती है ना, वो पसंद नहीं है। और स्टोन वगैरह वाला जो वर्क रहता है है ना तो वो मुझे पसंद है। तो मैं ये सूट मंगवाई थी और ये देखो सूट कुछ इस तरह का है। तो आज की ब्लॉग यही तक थी और ये सूट मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही थी। जब मैं सिलवाऊँगी ना तो इसके साथ भी एक ब्लॉग बनाऊँगी मतलब इसे वेयर करके एक ब्लॉग बनाऊँगी। तो इसके साथ एक दुपट्टा भी आया है, देखो बहुत ही प्यारा सा दुपट्टा है और मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा ये दुपट्टा भी, है ना। बहुत ही सॉफ्ट दुपट्टा था और सूट भी बहुत ही अच्छा था। और जब मैं इसे बनवाऊँगी ना तो पता नहीं कैसा होगा, लेकिन मुझे लग रहा है बहुत ही अच्छा सूट होगा ये। तो क्योंकि देखो इसका दुपट्टा भी अच्छा है, दुपट्टे में भी थोड़ा थोड़ा वर्क किया हुआ है और दुपट्टा काफ़ी ज़्यादा बड़ा और सॉफ्ट मतलब बहुत ही अच्छा था। और इसकी प्राइस जानोगे ना तो आप और भी ज़्यादा चौंक जाओगे मतलब छः सौ के अंदर ये सूट आ गया था, सोचो। हैवी वर्क किया हुआ है और छः सौ के अंदर आ भी गया। तो गाइस ये थी हमारी आज की ब्लॉग। मैं मिलती।
मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।